अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ Ramadan Special बूंदी, उसकी चाट और कचौड़ी की रेसिपी शेयर करूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। कचौड़ी बनाने के लिए सबसे पहले एक कप मैदा लेंगे। उसके बाद मंगरेला और अजवाइन लेंगे। अजवाइन को हाथ से क्रश करके डालेंगे। उसके बाद एक चम्मच नमक डालेंगे और दो चम्मच तेल डालेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाएंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एक आटा तैयार करेंगे और आटे को 10 मिनट रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। जब तक सत्तू की स्टफिंग बना लेते हैं, इसके लिए एक कप सत्तू लेंगे। उसके बाद अमचूर पाउडर, चाट मसाला, जीरा पाउडर, काली मिर्च का पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और नमक डालेंगे। उसके बाद सरसों का तेल डालेंगे और थोड़ी सी पानी डालकर इसका स्टफिंग तैयार करेंगे। तो आप चलते हैं डो की तरफ। डो को थोड़ा मसल लेंगे और इसकी छोटी छोटी पेड़े बना लेंगे। सारे पेड़े बनकर तैयार हैं। अब पेड़े को थोड़ा सा हाथों से गड्ढा करेंगे और इसमें स्टफिंग डालेंगे और स्टफिंग को दबाते हुए इसकी लोई बना लेंगे। उसके बाद थोड़ा सा प्रेस कर देंगे। इसी तरीके से सारी बना लेंगे। तो लीजिए, कचौड़ियाँ तलने के लिए तैयार है। तेल में थोड़ी सी आटा डालकर देखेंगे कि हमारे तेल गर्म हुई कि नहीं। उसके बाद कचौड़ियाँ डालेंगे। कचौड़ियों को एक तरफ सिक जाने पर इसे पलटेंगे। तो लीजिए, हमारी कचौड़ियाँ तलकर तैयार है। इसे तेल से निकाल लेते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारी बहुत ही टेस्टी सत्तू की कचौड़ी बनकर तैयार है। तो इसे बनाने के लिए एक कप छना हुआ बेसन लेंगे। उसी कप से एक कप पानी लेंगे और थोड़ा थोड़ा डालकर मिलाएंगे। फ्रेंड्स, अगर आप छोटी छोटी टिप्स को फॉलो करेंगी तो आपका भी बूंदी गोल गोल बनेगी और अच्छी बनेगी। जितना अच्छा आप इसे मिक्स करेंगी उतना अच्छा बूंदी बनेगी। उसके बाद स्वाद के लिए एक चम्मच नमक डालेंगे। नमक डालकर इसे कम से कम पाँच मिनट तक मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपका बैटर थोड़ा गाढ़ी लगे तो आप थोड़ा पानी डालकर इसे ठीक कर सकते हैं। वैसे मेरा बैटर ठीक है और बैटर से इतना ही पानी बचा है। देखिए, हमें इसी तरह के बैटर चाहिए बूंदी बनाने के लिए। मिक्स किए हैं तो बेचारा बैटर को थोड़ा देर के लिए यानी दस मिनट के लिए आराम दे देते हैं। देखिए, हमारा दस मिनट हो गया है। फिर से इसे थोड़ा मिक्स कर लेंगे और फिर तलेंगे। तलने के लिए तेल को हाई फ्लेम पर गरम करेंगे। थोड़ा सा बैटर डाल के देखेंगे कि हमारा तेल गरम हुआ कि नहीं। एक छनौटा लेंगे और इसमें बैटर को डालेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर एक टिप्स है, तेल से छनौटा थोड़ा ऊपर रखें ताकि बैटर गिरे तो गोल गोल हमारी बूंदी बने। यहाँ थोड़ी गलती हो गई है कि बैटर डालने के वक्त फ्लेम को थोड़ी धीमा नहीं किए, इसलिए हमारी बूंदी थोड़ी लाल हो गई है। बूंदी तल चुकी है तो इसे निकाल लेते हैं।
और इसी तरह से बैटर से सारी बूंदी बना लेंगे। फ्रेंड्स, हमारी बूंदी बनकर तैयार है।
बूंदी की चाट बनाने के लिए सबसे पहले एक बाउल में पानी लेंगे। उसके बाद हम होममेड बूंदी लेंगे।
इसे पानी में डालेंगे, थोड़ा देर के लिए इसे सोक करेंगे ताकि हमारी बूंदी सॉफ्ट हो जाए। सोक होने के बाद इसे छान कर एक बाउल में लेंगे। इसके बाद उबला हुआ एक आलू मीडियम साइज़ के लेंगे, इसे छोटे छोटे पीसेज में काट लेंगे। इसके बाद कटी हुई टमाटर डालेंगे, कटी हुई प्याज डालेंगे और थोड़ी सी धनिया पत्ती डालेंगे और लास्ट के लिए थोड़ा थोड़ा बचा लेंगे। इसके बाद एक चम्मच इमली का मीठा चटनी डालेंगे और हरी चटनी डालेंगे। उसके बाद मसाले में एक चम्मच चाट मसाला डालेंगे, मिर्चा पाउडर डालेंगे, भुना जीरा पाउडर डालेंगे और नमक डालेंगे और इन सभी चीज़ों को मिलाएंगे। और अब एक कप फेंटी हुई दही लेंगे, इसमें मैंने एक चम्मच चीनी भी डाली है और दही को भी शामिल करेंगे और फिर इन सारी चीज़ों को मिलाएंगे। और अब जो टमाटर, धनिया पत्ती या प्याज बचाए थे उसे डालेंगे। उसके बाद मैंने थोड़ी सी बूंदी बचा ली थी, इसे भी डालेंगे।
तो मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरी आज की वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। तो दूसरे वीडियो में मिलूँगी, तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।